दोस्तों, सोशल मीडिया के इस दौर में हर दूसरा बंदा कंटेंट क्रिएटर बन चुका है। अब तो लोग उल्टी भी करते हैं तो अंदर से टैलेंट निकलता है। वैसे तो आप सबने बहुत से व्लॉगर्स और कंटेंट क्रिएटर्स देखे होंगे, लेकिन आज के इस वीडियो में मैं आपको इंटरनेट पर कैंसर फैलाने वाले ऐसे लोग दिखाऊंगा जिनको देखने के बाद तो किसी का भी इंसानियत पर से भरोसा उठ जाएगा। तो शुरू करते हैं अपना काउंटडाउन। सिद्धार्थ यादव। दोस्तों, इंसानी तारीख में एक वक्त ऐसा था जब स्टेज पर, शादी पर और फंक्शंस में औरतें डांस किया करती थी, लेकिन क्या करें, बेरोजगारी इतनी बढ़ गई है कि अब मर्द भी चुन्नी पहनकर मैदान में आ गए हैं। मिलिए सिद्धार्थ यादव उर्फ मेल बेली डांसर से। असल में जब इस शैम्पू को कोई जॉब नहीं मिली तो इसने अपनी शर्ट ऊपर की तरफ फोल्ड की और पेट हिलाना शुरू कर दिया। इसके बाद तो सिद्धार्थ भाई को नागन बनने का ऐसा चस्का पड़ा कि एक चोली और लहंगा सिलवा लिया और दे पर दे ठुमके लगाना शुरू कर दिए। अब ये शापर एक बेली डांसर बन चुका है। वैसे तो इसे और इसकी बेली दोनों को ही देखकर उल्टी आती है, लेकिन बहरहाल इस पापा के परे को कोई फर्क नहीं पड़ता। मैं तो सोच रहा हूं कि जब इस आलू बुखारे के पेरेंट्स इसकी ये बेहुदा वीडियोस देखते होंगे तो उन पर क्या गुजरती होगी। वो भी कहते होंगे कि इससे तो अच्छा था कि घर में लड़की हो जाती, कम से कम ये कैंसर तो ना देखना पड़ता। भाई मेरी बात नोट कर लो, अगर सोशल मीडिया का यही हाल रहा तो इंटरनेट भी खुदकुशी कर लेगा। कार्तिक द्विवेदी। दोस्तों, 2019 में शाम इदरीस ने हमें बताया था कि इंटरनेट पर कुछ भी दिखाया जा सकता है। उस वक्त तो मैंने ये बात सीरियस नहीं ली, लेकिन इस बंदे को देखने के बाद तो मेरा इंटरनेट पर से भरोसा ही उठ गया है। इस शख्स का नाम कार्तिक है। देखने में तो ये बड़ा गबरू जवान है और बंदे ने चंगी भली बॉडी भी बनाई हुई है, लेकिन जब इस जवान के अंदर की नागन जागती है तो ये एक सेकंड में ऋतिक रोशन से कशमाला तारक बन जाता है। मुझे तो समझ नहीं आता कि इस दुनिया को आखिर हो क्या गया है। मतलब चंगा भला भाइया, अच्छी खासी बॉडी और हट्टा कट्टा, लेकिन काजल लगाकर चूड़ियां पहनकर दो मिनट में बाजी सकीना बन जाता है। हैरानगी की बात यह है कि इस बाजी के अंदर कैटरीना कैफ के हार्मोन्स तो हैं ही, लेकिन फिर भी इसने अपनी दाढ़ी मूछें नहीं कटवाई, बल्कि बूथी पर दाढ़ी रखकर ही औरत बना फिरता है। लेकिन कभी कभार जब इस बाजी के हार्मोन्स आउट ऑफ कंट्रोल हो जाते हैं तो ये क्लीन शेव करके मुकम्मल तौर पर आंटी बन जाती है। वेल, इस बाजी को देखने के बाद तो जानवरों का भी इंसानियत पर से भरोसा उठ जाएगा और वो भी कहेंगे कि शुक्र है कि वो इंसान नहीं है। आप सब इस बाजी के बारे में क्या कहना चाहेंगे, कमेंट बॉक्स में मुझे जरूर बताइएगा। राकेश मतानिया। दोस्तों, आप सबने बहुत से शोज में लोगों को डांस करते हुए देखा होगा, लेकिन क्या आप में से किसी ने डांस का जनाजा निकलते हुए देखा है? वेल, राकेश भाई दुनिया के वो वाहिद डांसर है जिनसे डांस भी पनाह मांगता है। ये शैम्पू इतना भत्ता डांस करता है कि बंदे को समझ ही नहीं आती कि इस परफॉर्मेंस पर रिएक्ट कैसे करना है। लिटरली इसके डांस को देखकर ऐसा लगता है जैसे बंदा किसी फौतगी में आया हुआ है। ऊपर से राकेश भाई की बॉडी इतनी वजनी है कि डांस के एक स्टेप को दूसरे स्टेप तक पहुंचने के लिए रिक्शा बुक करवाना पड़ता है। इसके सामने आप चाहे कोई भी गाना चला दें, ये बंदा जीरो की स्पीड में डांस करता है। उसकी वजह यह है कि जिस्म को हिलाने के लिए क्रेन मंगवानी पड़ती है। ऊपर से राकेश खुद भी इतना आलसी है कि हर डांस स्टेप करने के लिए बॉडी से परमिशन लेता है। वेल स्लो मोशन छमिया के पास डांस करने की जगह भी बहुत कम है, इसलिए हर वीडियो अपने घर के एसी वाले रूम में ही बनाता है ताकि गर्मी से कहीं पिघल ना जाए। एनीवे आप सब लोग भी कहते हैं कि हैदर भाई रोस्टर बन गए हैं, मगर क्या करूं, ऐसे बत्थे और बदबूदार कंटेंट को देखकर तो किसी भी बंदे का दिमाग खराब हो जाएगा।
तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। उम्मीद आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर आप मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो करना चाहते हैं तो दी haider tv पे आप मुझे फॉलो कर सकते हैं। मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।
अवधेश दोस्तों आप सबने डकी भाई, इरफान जुनेजो और माज सफदर जैसे कंटेंट क्रिएटर्स को देखा होगा, लेकिन क्या आपने कभी कैंसर क्रिएटर्स के बारे में सुना है? वेल ये जो बकरी आप देख रहे हैं इसका नाम अवधेश है। असल में ये कबाड़ी था, लेकिन फिर किसी ने इसे क्यों मोबाइल गिफ्ट कर दिया और ये शैम्पू कंटेंट क्रिएटर बन गया। इस बंदे को अपना टैलेंट दिखाने के लिए देगचे, बाल्टियों और किचन के दूसरे बर्तनों की जरूरत पड़ती है। इवन कई दफा तो ये बूजो, थालियां और गिलास पहनकर आयरन मैन भी बन जाती है। मजे की बात यह है कि ये आलू बुखारा शुरू से ही ऐसा नहीं था, बल्कि पहले ये कुछ इस तरह डिसेंट हुआ करता था, लेकिन फिर सिविल हॉस्पिटल में इसे कोई गलत टीका लग गया और ये इंसान से हैवान में कन्वर्ट हो गया। सिर्फ इतना ही नहीं, बल्कि आपको बताता चलूं कि भाई साहब को औरत बनने में भी काफी दिलचस्पी है। कभी कभार तो ये अपनी अम्मी का दुपट्टा लेकर औरत भी बन जाता है। एनीवे जो भी हो, इस बंदे का बदबूदार कंटेंट देखकर तो इंटरनेट का भी पेट खराब हो जाएगा। ये सच में हमाकत है। इजोनिया सेंटोस। दोस्तों आप सबने इंटरनेट पर बहुत सी पापा की परियां देखी होंगी, लेकिन क्या आपने कभी दादा की परी के बारे में सुना है? वेल अगर नहीं देखा तो शापर हाथ में कर लें, शायद आपको उल्टी आ जाए, क्योंकि आपके सामने पेश है दादा की परी एजोनिया। इस एक्सपायर दादी की उम्र चौसठ साल है और मुझे तो लगता है कि एक सौ चौसठ साल होगी, क्योंकि दादी की झुर्रियां लटक लटक कर जमीन पर पहुंच चुकी हैं। खैर वो सब तो बात की बात है, पर आपको बताता चलूं कि ये चलती फिरती लाश एक कंटेंट क्रिएटर है। ये मॉडलिंग और डांसिंग वीडियो बनाकर सोशल मीडिया पर अपलोड करती है और मजे की बात यह है कि इनके इंस्टाग्राम अकाउंट पर छह लाख अट्ठाईस हजार से भी ज्यादा फॉलोअर्स हैं। यार हमारी दादियां तो चारपाई से भी उठने से आवाजार होती हैं और एक ये दादी है कि सोलह साल की लड़की की तरह नाच नाच की पागल हो रही है। एक और मजे की बात यह है कि इस दादी ने अपनी कब्र के साथ वाली दो और लाशों यानी अपनी फ्रेंड्स को भी अपने कंटेंट में शामिल किया हुआ है। ये तीनों बूढ़ी खूसटें मिलकर वीडियोस बनाती हैं और सबसे ज्यादा आग दादी इजोनिया में भरी हुई है। एक बात तो कंफर्म है कि इन सब के साई ऊपर जा चुके हैं, तभी तो इस उम्र में भी अंग अंग से बिजली निकल रही है। जस्ट इमेजिन कि इस उम्र में दादी का ये हाल है, पता नहीं जवानी में कितनी अथरी होगी। एनीवे इन बूढ़ी हड्डियों को देखकर तो किसी का भी औरत जात से भरोसा उठ जाएगा।
उल्हास कंबले। दोस्तों जब से सोशल मीडिया आया है हर घर से ही टैलेंट उछल उछल कर बाहर निकल रहा है, फिर चाहे वो 16 साल की कच्ची कली हो या फिर 65 साल के दादाजी। ये जो कैंसर क्रिएटर आप देख रहे हैं इसका नाम उल्हास कंबले है। इस चाचू को देखकर ऐसा लगता है जैसे ये 1970 से छाल मारकर सीधा 2023 में आ गया है, क्योंकि ये हेयर स्टाइल तो कम से कम 200 साल पुराना है। और सिर्फ इतना ही नहीं बल्कि चाचू ने अपना स्वैग लेवल बढ़ाने के लिए लंडे की कोई दुकान नहीं छोड़ी। एनीवे इस सस्ते सलमान खान की सिर्फ ड्रेसिंग और हेयर स्टाइल ही वाहियात नहीं है, बल्कि इस लॉलीपॉप का टैलेंट भी कैंसर से कम नहीं है। लिटरली चाचू को चलने के अलावा और कोई काम नहीं आता। ये बंदा हर वीडियो के बैकग्राउंड में कोई फ्लॉप सॉन्ग लगा लेता है और मुंह उठाकर चलना स्टार्ट कर देता है। कहने को तो उल्हास चाचू एक एक्टर भी हैं, लेकिन ये एक्टिंग इस तरह करते हैं जैसे इन्हें जुलाब लगे हुए हैं। भाई ये बंदा इस दुनिया का हो ही नहीं सकता, मतलब इतना ज्यादा कॉन्फिडेंस। और इधर हम हैं कि इंस्टाग्राम पर एक पिक्चर लगाने के लिए 150 फिल्टर यूज करते हैं और फिर भी ऐसा लग रहा होता है जैसे पिक्चर अदरक की तरह हर तरफ से खराब बनी है। बहरहाल जो भी हो, लाइफ में इतना कॉन्फिडेंस तो होना ही चाहिए। अली तुर्कमानी। दोस्तों जब हमें सोना हो या फिर किसी इंपॉर्टेंट जगह पर जाना हो तो हम अपना मोबाइल वाइब्रेशन पर लगा लेते हैं। आप सबने वाइब्रेशन पर लगा हुआ मोबाइल फोन तो देखा होगा, लेकिन क्या आपने कभी कोई बंदा वाइब्रेशन पर लगे हुए देखा है? वेल ये जो बंदा आप देख रहे हैं इसका नाम अली तुर्कमानी है। असल में ये एक वाइब्रेटिंग चाचू हैं। ये बंदा बचपन से ही वाइब्रेशन मोड पर लगा हुआ है। जैसे ही किसी शादी में कोई गाना बजाया जाता है तो ये चाचू मोबाइल की तरह भू भू करके हिलना स्टार्ट कर देते हैं। वैसे तो इसको लगता है कि ये एक टैलेंटेड डांसर है, लेकिन हकीकत में अगर आपके और मेरे जैसा बंदा इन्हें नाचते हुए देखेगा तो ऐसा लगेगा जैसे किसी नशई को नमूनिया हो गया है। आपको बताता चलूं कि इस अंकल को इलाके की हर शादी में इनवाइट किया जाता है और ये प्रोग्राम में जाते सार वाइब्रेशन मोड पर लग जाते हैं। बहरहाल जो भी हो, वाइब्रेटिंग अंकल के इस गैर जरूरी टैलेंट के लिए एक लाइक तो बनता ही है।
तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। उम्मीद आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर आप मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो करना चाहते हैं तो दी haider TV पे आप मुझे फॉलो कर सकते हैं। मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।